यूक्रेन को लेकर नाटो का रुख बदलता जा रहा है। यूक्रेन की सदस्यता पर नाटो का जो नया बयान सामने आया वह काफी निराश करने वाला है। नाटो में सदस्यता कर्ता पर जेलेंस्की को बड़ा झटका। देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट।
दुनिया के सबसे बड़े सैन्य गठबंधन नाटो के यूक्रेन की सदस्यता पर सबसे बड़ा सवाल पैदा हो गया है। नाटो के रवैये ने यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की को भी कंफ्यूजन में डाल दिया है। सदस्यता मिलने पर देरी को जेलेंस्की ने बेतुका करार दिया। नाटो ने इकतीस देशों वाले शिखर सम्मेलन का आयोजन लिथुआनिया की राजधानी विनियस में हो रहा है। यहां पर नाटो के मुखिया जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने जोर देकर कहा कि गठबंधन ने रूस को हराने की कड़वी लड़ाई में यूक्रेन का समर्थन करने के लिए कभी भी मजबूत भाषा का प्रयोग नहीं किया। दूसरी ओर एक बयान में कहा गया है कि जब सहयोगी सहमत होंगे और शर्त पूरी होगी तो ही गठबंधन में शामिल होने के लिए यूक्रेन को आमंत्रित किया जाएगा। नाटो का यह रुख जेलेंस्की के लिए करारा झटका है। यूक्रेन साल 2008 से ही नाटो में शामिल होने की कोशिश कर रहा है। यूक्रेन ने यह बात मानी है कि जब तक रूस के साथ जंग जारी है तब तक उसे नाटो की सदस्यता नहीं मिल सकती है, लेकिन इसके खत्म होने के बाद जल्द से जल्द वहां इसमें शामिल होना चाहेगा। Bureau report, GSTV.